हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing well. तो मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely for free at LearnoHub.com। तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे class 8 ICSE board mathematics का chapter name square and square roots, जिसका आज हम कवर कर लेंगे एक्सरसाइज 3B। प्रीवियसली हमने exercise 3A with the introduction part हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है, तो जल्दी से अब स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। और जिसने भी वो वीडियो नहीं देखा ना, जाकर एक बार देख लो, ठीक है। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो चलिए बच्चों, आज का जो पहला टॉपिक है ना हमारा, वो क्या दिख रहा है आपको कि to find the square root of a perfect square number, जिसमें आज हम कवर करेंगे using long division method. Previously हमने prime factorisation method already cover कर लिया है, क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे कर लिए, एक्सरसाइज भी कर ली है। तो आज हम कवर करेंगे Long Division Method को। इस मेथड को ध्यान से सुनना, क्योंकि ये मेथड काफ़ी लोगों से कुछ गलतियां होती हैं इस मेथड में। अगर आप ध्यान से सुनोगे एक एक स्टेप को, तो I am sure कि आप अगर वो बार बार प्रैक्टिस करने के बाद ये आपको अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन, इसको हम समझने के लिए मैं डायरेक्ट एग्जाम्पल लिया है, बिकॉज एग्जाम्पल से ही आप समझ पाओगे। तो पहला एग्जाम्पल क्या है, find the square root of twenty two seven double six seven six, यही दिख रहा है, ठीक है। कैसे निकालते हैं, अभी हम क्या करेंगे, एक हम वर्टिकल लाइन बनाएंगे, एक हम हॉरिजॉन्टल लाइन बनाएंगे, है ना, ठीक है। फिर इसके अंदर हम लिख देंगे two seven double six seven six, लिख दिया मैंने। अब फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम एक, हम जो ये नंबर हमने लिखा है इसके लिए हम पेयरिंग करेंगे। क्या करेंगे, make pair, group in pairs, और कहाँ से चलेंगे, राइट टू लेफ्ट हम ग्रुपिंग कर देंगे, पेयर बना देंगे। तो राइट ये है, लेफ्ट ये है, पेयर बनाते हैं, one pair, two pair and three pair, pairing हो गई, ठीक है। उसके बाद सेकेंडली क्या करोगे आप, अब जो आपका फर्स्ट पेयर है, अब यहाँ से लेफ्ट से देखोगे फर्स्ट पेयर क्या है, 27। ये बस 27 के लिए अब आप एक ऐसे होल नंबर्स दिमाग में कैलकुलेट करोगे जिनका स्क्वायर या तो वो 27 हो या 27 से लेस हो। ऐसे होल नंबर्स को सर्च करोगे जिनका स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर या तो वो 27 हो या 27 से छोटा हो। समझ में आ रही है बात, ठीक है। अब अगर मैं ऐसे शुरू करूं तो क्या हो जाएगा, मेरे को पता है कि 2 का स्क्वायर जो है वो 4 है, 3 का स्क्वायर मेरा 9 है, 4 का स्क्वायर मेरा 16 है, 5 का स्क्वायर मेरा 25 है, 6 का स्क्वायर मेरा 36 है।
अब यहाँ पर आप देखोगे क्या ये 27 यहाँ पर कहीं पर दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। लेकिन हाँ, ये हमें ऐसा नंबर सर्च करना है या जिसका स्क्वायर 27 हो या फिर उससे छोटा हो। उससे छोटा 36 है, नहीं ये तो बड़ा है, तो कौन सा वो नंबर हुआ? 5। कौन सा नंबर हुआ वो? 5 हुआ। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो अच्छे से, 5 हम यहाँ पर लिखेंगे एंड हम 5 यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। 5 5 से हमने लिया है, क्या होता है बच्चों? 25 होता है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ओके। अब ये 5 और 5 को ऐड करेंगे, 10 आ गया है। यहाँ पर रिमाइंडर कितना बचा? 2 बचा। अब फिर से हम एक पेयर को यहाँ पर लिख लेंगे, वो पेयर अब ये वाला जो पेयर है इसके बगल वाला वो यहाँ पर आ गया, ठीक है। फिर से हम एक ऐसा नंबर लेंगे जिसको अगर हम उसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जो हमारा है या तो वो 266 हो या फिर 266 से कम हो। क्लियर? अगर मैं 10 मेरे पास पहले ही है, 103 अगर मैं करूँ तो 3 को 3 से ही मल्टीप्लाई करूँ तो क्या आएगा? 903। ये तो बड़ा हो रहा है, यानी 102 लूंगी। अगर मैं यहाँ पर 2 लिखती हूँ तो 2 का 2 से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2 का 2 से ही मल्टीप्लाई करा 402, तो मेरे पास 2 यहाँ लिखा, 2 यहाँ लिखा, तो ये जो नंबर है ये इससे छोटा है तो हम इसको ले सकते हैं। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे हम? 204 लिख देंगे। फिर से हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे। माइनस करेंगे कितना आया? 2 आया, 6 आया। अब क्या होगा, फिर से हम ये वाले पेयर को यहाँ पर ले लेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर कितना आ गया? 6276 आ गया। और ये और ये 2 क्या हो गए, यहाँ पर 2 समझ के लिख लो, 104 आ गया, ठीक है। अब हमें फिर से एक ऐसा नंबर लेना है, इसके साइड में ही आएगा वो यहाँ पर, जिसका हम उसी में मल्टीप्लाई करेंगे तो या तो वो इतना आए, इतनी वैल्यू आए, या फिर इससे छोटी है। देखते हैं। तो अगर मैं 1043 लेती हूँ तो 3 का 3 लिया है अगर इस जगह पर, तो 3 से ही मल्टीप्लाई किया, क्या आएगा? 9 12 3 1 2 9, तो ये तो सूट नहीं कर रहा है, ठीक है। 1044 अगर मैं लेती हूँ तो 4 4 जा 16, कैरी 1 7 17 और 4, तो ये मेरा कितना आ रहा है, वन, फोर वन सेवन सिक्स आ रहा है। अब हम अगर और आगे जाते हैं तो क्या होगा, वन जीरो फोर सिक्स, ये देखते हैं six thirty six carry three, six four जो ट्वेंटी फोर, फोर ट्वेंटी सेवन हो गया और ट्वेंटी सिक्स वन जो सिक्स, कितना आ गया ये सिक्स टू सेवन सिक्स आया। कब आया? जब मैंने इस खाली जगह पर सिक्स लिखा और यहाँ पर भी सिक्स लगा, जब मैंने इसका मल्टीप्लाई करा मेरी वैल्यू तो वही आ रही है जो यहाँ पर थी, तो सिक्स टू सेवन सिक्स। अब रिमाइंडर क्या हो जाएगा मेरा, जीरो, यानी इस नंबर का स्क्वायर रूट क्या हुआ, फाइव टू सिक्स हुआ। Therefore, the square root of two seven six six seven six is equal to five two six. ये हमने किससे निकाला है, Long Division Method से निकाला है। अभी हम और इसके करते हैं तो और अच्छे से क्लियर होंगे। हम बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे इन Long Division Method के, जिससे आपको सारी चीज़ें एकदम दिमाग में ना छप जाएं, ठीक है। अभी हो गया, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए देखते हैं यूजिंग Long Division Method में नेक्स्ट एग्जाम्पल, जो कि है find the square root of 4489। हमें इसका स्क्वायर रूट निकालना है, हम प्राइम फैक्टराइजेशन से नहीं निकाल रहे हैं। अगर आपको क्वेश्चन में मेंशन है कि कौन सा मेथड यूज़ करना है तो आपको उसी मेथड से करना है। अगर आपको क्वेश्चन में अगर मेंशन नहीं है कि आपको प्राइम फैक्टराइजेशन करना है कि ये वाला करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने कन्वीनियंट वहाँ पर यूज़ करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, अब मैं यहाँ पर मैंने फिर से ऐसे बनाया, आप समझ लो उल्टा है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या लिखेंगे, फोर फोर एट नाइन। पहला स्टेप क्या है, make group in pairs from right to left, है ना। तो ठीक है, राइट से चलेंगे, पेयर बन गया भाई, इसका भी हो गया, ठीक है, ग्रुप इन पेयर्स हो गए। अब हम क्या करते हैं, हम एक ऐसे नंबर को सर्च करते हैं जिस नंबर का अगर उसी से ही मल्टीप्लाई करें तो वो जो वैल्यू है या तो वो फोर्टी फोर आए या फिर फोर्टी फोर से कम आए। यही था हमारा नेक्स्ट स्टेप, ठीक है। तो अगर मैं चलूँ, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सिक्स का square thirty six and seven square is forty nine. अब मुझे दिख गया कि यार ये फोर्टी फोर से यहाँ पे सेवन तो बड़ा हो गया, लाइक, लेकिन अब क्या समझ में आ गया कि सेवन तो हम नहीं कंसीडर कर सकते, बिकॉज इसको अगर इसी से ही मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो जो रिजल्ट आ रहा है हमारा वो इस फोर्टी फोर से बड़ा आ रहा है। तो यानी हम क्या लेंगे, सिक्स लेंगे। सिक्स का जब सिक्स में ही मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट क्या आ रहा है, thirty six, which is less than forty four, तो ये वैलिड है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सिक्स, यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, सिक्स। यहाँ पर आ गया आपका थर्टी सिक्स, नाउ माइनस करेंगे, कितना बचेगा, फोर्टीन में से एट गया तो फोर्टीन में से सिक्स गया तो कितना रिमाइंडर होगा, सोचो, एट। ठीक है, ये एट फोर्टीन में से अगर सिक्स गया कितना बचेगा, एट बचेगा। और यहाँ से आपने एक कैरी बोरो ली है तो फिर क्या हुआ, यहाँ पे थ्री रह गया, तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो गया। अब आप क्या करोगे, इस पेयर को यहाँ पर लिख लोगे। क्या करेंगे, इस पूरे पेयर को आप इधर लिख लोगे एट एट्टी नाइन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, six plus six is twelve. अब यहाँ पर आपको एक ऐसा नंबर लेना है, उस नंबर का जिस खुद से ही मल्टीप्लाई करो तो जो रिजल्ट है या तो वो इतना है या फिर इससे छोटा है। ठीक है, अगर मैंने यहाँ पर नंबर लिया वन टू थ्री, तो थ्री का थ्री में ही करना पड़ेगा, तो नाइन सिक्स थ्री सिक्सटी नाइन, ये तो बहुत छोटा है। और अगर मैं करके देखती हूँ, अगर मैं यहाँ पे सिक्स ले लेती हूँ, सिक्स सिक्स या thirty six, carry three twelve fifteen, carry one seven fifty six. और अगर मैं वन ट्वेंटी सेवन करती हूँ तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, कैरी फोर सेवन टू जा फोर्टीन, ये तो मेरा क्या हुआ एट एटी नाइन ही आ गया। यानी मैं अगर या तो वैल्यू एट एटी नाइन आती या फिर उससे छोटी आती, तो मुझे तो रिजल्ट में यही मिल गया ना एट एटी नाइन। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगी वन टू सेवन और यहाँ पर भी सेवन, और यहाँ पर क्या हो गया एट एटी नाइन और रिमाइंडर क्या होगा जीरो जीरो जीरो। ठीक है, तो इसका परफेक्ट स्क्वायर है, बिल्कुल है। तो square root of four four eight nine is sixty seven with the help of Long Division Method. Okay, now move ahead. तो चलिए बात करेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंट होगा प्रीवियस क्वेश्चन से, क्योंकि यहाँ पर हमने लिए हैं अब डेसिमल नंबर्स। ठीक है, तो using the Long Division Method find the square root of first is six zero five point one six, second is zero point zero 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 seven two nine. तो पहले हम फर्स्ट वाले को करेंगे, ठीक है, वो क्या है हमारा सिक्स जीरो फाइव पॉइंट वन सिक्स। अब जब भी हम अभी, अ, ये डेसिमल नंबर्स का अगर हम स्क्वायर रूट निकालते हैं with the help of the Long Division Method, तो हम क्या करते हैं, इसको पहले तो वैसे ही लिखा एज it is, जैसे हम हमेशा लिखते हैं, और जब डेसिमल के पहले का जो हमारा इंटीग्रल पार्ट है उसमें जब हम पेयरिंग करते हैं तो उसमें हम चलते हैं राइट टू लेफ्ट, यानी इसके पेयर्स वैसे ही बनेंगे ऐसे, ये दो एक पेयर होगा और सिक्स का सिंगल। और डेसिमल के बाद के जितने नंबर होते हैं उसमें हम पेयरिंग करते हैं फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। तो यहाँ पर पेयर क्या बना, अब ये वाला बना। ठीक है, अब फिर से हमें एक ऐसा नंबर लेना है जिसका हम उसी में मल्टीप्लाई करें तो जो हमारा रिजल्ट है या तो वो सिक्स है या फिर वो सिक्स से छोटा है। तो अगर हम देखें तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर एंड थ्री का स्क्वायर इज नाइन। तो नाइन तो बड़ा हो जाएगा, यानी हमें क्या लेना पड़ेगा यहाँ पे टू। तो जब टू का टू में ही मल्टीप्लाई करेंगे तो जो रिजल्ट है वो आया हमारा फोर, यहाँ पर माइनस किया, कितना बचा टू। अब क्या होगा, इस पेयर को हम यहाँ पर ले आएंगे तो क्या हो गया टू जीरो फाइव, और यहाँ पर क्या हो गया टू प्लस टू इज फोर, ठीक है, ओके। अब हमें यहाँ पर एक ऐसा नंबर लाना है जिसका मल्टीप्लाई उसी से करेंगे तो जो रिजल्ट है वो टू जीरो फाइव आए या फिर टू जीरो फाइव से छोटा आए। तो देखते हैं, तो अगर हम फोर्टी थ्री थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन एंड ये हो गया आपका one two nine, four five five, तो क्या हो जाएगा twenty five carry two, two two five हो गया। तो यानी ये तो नहीं ले सकते, अब बचेगा क्या हमारे पास फोर्टी फोर, क्योंकि ये बहुत छोटा है, ये थोड़ा बड़ा है। फोर फोर जो सिक्सटीन कैरी वन और ये हो गया वन सेवन सिक्स। तो यहाँ पे हमने फोर फिल किया, यहाँ पर भी फोर आया और फोर्टी फोर हो गया, फोर से मल्टीप्लाई कितना आ रहा है वन सेवन सिक्स। अब भी फिर माइनस करेंगे क्या आएगा, यहाँ से आप कैरी बोरो करोगे, फिफ्टीन में से सिक्स गए, फिफ्टीन में से सिक्स गए तो हमारे पास आता है नाइन, ठीक है। यहाँ पर क्या बचा, अब एक कैरी चला गया है तो नाइन और ये कितना हो गया two, two nine one six आ गया। ये वन सिक्स कहाँ से आया, ये वन सिक्स है हमारा ये वाला पेयर। जब हम पेयरिंग कर देते हैं ना तो उस नंबर को पेयर में ही लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया और यहाँ पर क्या हो जाएगा forty four plus four is forty eight. अब यहाँ पर हमें कुछ ऐसा नंबर लाना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो डेसिमल है, क्योंकि यहाँ पर डेसिमल है तो जैसे ही आपका इंटीग्रल पार्ट वाला पोर्शन फिनिश हो गया तो उसके बाद डेसिमल है तो आप भी यहाँ पर क्या लगा देंगे, डेसिमल लगा देंगे। अब फोर एट्टी फोर नंबर अगर लेते हो तो फोर से ही मल्टीप्लाई करोगे, फोर फोर जो सिक्सटीन कैरी वन, ये हो गया एट फोर जो thirty two, thirty three carry three और ये हो गया फोर फोर जो sixteen, sixteen plus one nine three six. अब और कोई नंबर लेते हैं, four eighty six multiply by six, six से thirty six carry three, four eight six जा forty eight, fifty one carry five, six four जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी नाइन। ओ, हमें तो एज इट इज नंबर मिल गया। कब मिला, जब हमने फोर एट्टी सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई किया। तो यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर सिक्स और आपका आ गया टू नाइन वन सिक्स और रिमाइंडर कितने हो गए ज़ीरो। जैसे ही रिमाइंडर ज़ीरो हुआ हमें ये मालूम पड़ गया कि हाँ इसका स्क्वायर है, square root of six zero five point one six is twenty four point six.
ठीक है, डेसिमल हमने कब लगाया, जैसे ही हमारे इंटीग्रल पार्ट वाला पोर्शन का हमने कर लिया सॉल्व। ठीक है, ओके। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे इसका सेकंड पार्ट। तो चलिए हम क्या करेंगे, सेकंड पार्ट करेंगे इसका। सेकंड पार्ट में क्या है हमारे पास, नंबर है हमारे पास जिसको हम इस तरीके से लिखते हैं। एक हम वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हैं, एक हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं और उसके अंदर हम लिख देते हैं नंबर, वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो तीन ज़ीरो है सेवन टू नाइन। अभी हमने फर्स्ट पार्ट में क्या देखा कि जो डेसिमल के पहले जो इंटीग्रल पार्ट है उसमें जो हम पेयरिंग करते हैं वो हम करते हैं राइट टू लेफ्ट, तो यानी इसमें एक पेयर बना, और डेसिमल के बाद वाले में हम पेयरिंग करते हैं लेफ्ट टू राइट, तो यहाँ पे पेयरिंग करेंगे, ये पेयर बना एंड ये पेयर बना। ठीक, ओके मैम। अब ज़ीरो के लिए तो सोचने की ज़रूरत है ही नहीं, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ओके, ये हो गया। फिर यहाँ पर आया फिर से एक ज़ीरो, यहाँ पर आप पेयर लिखोगे ज़ीरो ज़ीरो। डेसिमल कहाँ आएगा, जैसे ये वाला ज़ीरो हो गया, इसके बाद ही डेसिमल है तो डेसिमल लगा दिया, तो ज़ीरो ज़ीरो आया, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर भी फिर से ज़ीरो ही ये गया। अब आप क्या करोगे, अब आप इस वाले पेयर को लिखोगे, वो क्या है आपका ज़ीरो सेवन। ठीक है, अब यहाँ पर अगर ज़ीरो सेवन आया है तो उसको आप क्या करोगे, आपको पता है ज़ीरो सेवन लिखूं या मैं सेवन लिखूं या मैं डबल ज़ीरो सेवन लिखूं, बात क्या है, सिर्फ सेवन ही कहलाते हैं वो डिजिट, है ना, क्योंकि इसके पहले आप कितने भी ज़ीरो लगाओ वो इतने कंसिडरेशन में नहीं आते हैं। अब आपको क्या करना है, एक ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका खुद से मल्टीप्लाई करने पे या तो सेवन आए या फिर सेवन से छोटा है। तो टू का मल्टीप्लाई जब टू में करते हैं तो फोर आता है, थ्री का मल्टीप्लाई जब थ्री में करते हैं तब नाइन आता है, तो नाइन तो बड़ा हो जाएगा, यानी बचा क्या, सिर्फ टू। तो यहाँ पे टू टू, ये हो गया आपका ज़ीरो फोर, ये कैंसिल, ये हो गया आपका थ्री, एंड ये आपका फिर से एक और पेयर आ गया जो कि है थ्री टू नाइन। यहाँ पे टू एंड टू क्या हो गए आपके फोर। अब आपको यहाँ पर एक ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका जिसमें मल्टीप्लाई करो तो क्या आए रिजल्ट, ये बनना चाहिए, यानी फोर के बगल में एक ऐसा नंबर। अब अगर मैं फोर्टी फोर करती हूँ तो क्या आता है, फोर से मल्टीप्लाई करने पे फोर फोर जा सिक्सटीन, कैरी वन, वन सेवन सिक्स, फोर सिक्स सिक्स जा करती हूँ, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स फोर जा कितना होता है twenty four, twenty four plus three is twenty seven.
अभी भी छोटा आ रहा है, ठीक है। फोर सेवन सेवन से मल्टीप्लाई, सेवन सेवन जा forty nine, carry four, seven four जा twenty eight, twenty eight plus four is thirty two. तो आपका क्या आ गया, मैजिक हुआ कि थ्री ट्वेंटी नाइन ही आ गया। तो यहाँ पर आप सेवन लिखोगे, यहाँ पर भी आप सेवन लिखोगे और थ्री टू नाइन लिखोगे। रिजल्ट हो गया है, रिमाइंडर हो गया जीरो। तो अब तो आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। Therefore the square root of zero point zero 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 seven two nine is zero point zero two seven. Clear? अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो अभी आपने किसका स्क्वायर रूट देखा? अभी आपने स्क्वायर रूट देखा zero point zero zero seven two nine का, ठीक है, यही देखा ना, ओके। अब यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं नोट में, A decimal number or a mixed decimal number can be a perfect square only when it has even number of digits in its decimal part. यानी उसके डेसिमल पार्ट में जब इवन डिजिट्स होंगी तभी वो एक परफेक्ट स्क्वायर होगा, जब कोई भी डेसिमल नंबर होगा। डेसिमल के बाद वाले इवन डिजिट्स होने चाहिए। तो क्या यहाँ पर इवन डिजिट्स थी? बिल्कुल थी। One two three four five six and six is even number. जब यहाँ पर एक even number, even number of digits थी डेसिमल के बाद, तभी इसका परफेक्ट स्क्वायर आया zero point zero two seven, ठीक है। साथ ही में ये भी एक पॉइंट होता है कि जितनी यहाँ पर इवन डिजिट होती हैं डेसिमल के बाद, इवन नंबर होते हैं, उसका हाफ ही उसके स्क्वायर रूट में आता है डेसिमल के बाद। देखो सिक्स थे, सिक्स का हाफ is three, तो डेसिमल के बाद भी थ्री डिजिट्स आई। तो ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। अगर मैं यहाँ पर ये लिख देती zero point zero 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 seven two nine, तब यहाँ पर आपके हो जाते हैं one two three four five six seven. Seven is the odd number, therefore इसका आप स्क्वायर रूट नहीं निकलता, ठीक है, और ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। क्लियर? अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं, अभी हमने जो कंसेप्ट पढ़ा कि अगर हमें परफेक्ट स्क्वायर निकालना है डेसिमल नंबर्स का, तो after the decimal there is an even number, तब हम उनके स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, which is a perfect square, ठीक है। अगर हमारे पास डेसिमल के बाद और इवन डिजिट नहीं है तब क्या होगा, तब हम कैसे निकालेंगे? तो here is the answer for that one. To find the square root of a number not a perfect square by the help of Long Division Method. The example is 24.729 का आपको स्क्वायर रूट निकालना है। Here you can see decimal के बाद ऑड नंबर ऑफ डिजिट्स है, तो इसका परफेक्ट स्क्वायर तो पॉसिबल ये होगा ही नहीं, स्क्वायर रूट भी नहीं निकलेगा, तो हम कैसे निकालेंगे? तो हम यहाँ पर कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं कि अगर हम मान लेते हैं कि अगर हमें इसका स्क्वायर रूट निकालना है करेक्ट टू two decimal places, then find the square root up to 3 decimal places, then round it off. इसको हम राउंड इट ऑफ कर देंगे। उसी तरीके से अगर हमें three correct to three decimal places तक निकालना है तो हम अप टू फोर प्लेसेस तक निकालेंगे, फिर उसको राउंड इट ऑफ कर लेंगे। ठीक है, साथ ही में एक नोट होता है कि आप कितने भी जीरो ऐड करते हैं आफ्टर द डेसिमल और decimal digits, there is no effect in the original number, कोई फर्क नहीं पड़ता उसके ओरिजिनल नंबर पे। तो यहाँ पर आपके पास है number 24.729। So this is now odd number of digits, make it even number of digits. तो अगर हम यहाँ पे सिर्फ एक जीरो भी लगाते हैं तो भी ये इवन नंबर हो गया, लेकिन हमें निकालना कहाँ तक है, करेक्ट टू टू डेसिमल प्लेसेस। उसके लिए हमें कितनी डिजिट्स चाहिए डेसिमल के बाद, कम से कम थ्री डेसिमल डिजिट्स तक हम उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे, जिसके बाद उसको हम राउंडेड ऑफ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें एक पेयर और ऐड करना पड़ेगा। अब हम क्या करते हैं, डेसिमल के पहले जो इंटीग्रल पार्ट है उसमें हम करते हैं right to left pairing, and decimal के बाद वाले में करते हैं हम लेफ्ट टू राइट। अब हम इस पहले नंबर को इसको यहाँ पर लिख देती हूँ, तो ये हो गया 24.729000। Now make the pairs. First step is make the pairs 24 and here this and this. ठीक है. Now find the number which is going to be multiplied by itself so that the result is either 24 or less than 24. So what is that number? If you can see that 4 square is 16 and 5 square is 25. So the this one is greater than 24. So this is not valid. Now the number is 4 square because that number is less than the 24. So here you can write 4, here you can write 4. This is become, this becomes 16, 4 4 जा 16 and यहाँ पर आप क्या माइनस करोगे, यहाँ से कैरी बोरो करोगे, 14 में से 6 गया 8 बचेगा और यहाँ पर 4 प्लस 4 आपका 8 हो गया और यहाँ पे blank. Now write this pair here and put the decimal here because integral part के बाद ही डेसिमल है तो हमने भी डेसिमल लगा दिया। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा 7 2. Now search the number which is going to be multiplied by itself so that the result is either 872 or less than 872. So what is that number? If you are going to multiply um, Eight nine nine, nine nine ज़ा eighty one, carry eight, nine eight जा seventy two plus seventy two plus eight gives you ten and eighty, that is eight zero nine. और आप टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो it will become more than eight seventy two. तो आप क्या नंबर लोगे? नाइन, एंड नाइन से यहाँ मल्टीप्लाई कितना आएगा रिजल्ट? एट जीरो नाइन। फिर यहाँ पे कैरी बोरो करोगे, ट्वेल्व में से नाइन गया, आपके पास बचेगा थ्री, यहाँ पर रह गया सिक्स। नाउ इधर क्या आ गया? Eight nine, eight nine plus nine gives you nine और नाइन एटीन, कैरी वन नाइन्टी एट। तो बच्चों यहाँ पे क्या लिखा था? यहाँ पर वन था और हमने क्या किया, हमने यहाँ पे नाइन लिख दिया, तो ये वन हुआ। अब हम इसको हम करेक्ट कर लेते हैं, टू में से one, one seven. Now write this pair here seven one nine zero. Now find the number which is going to be multiplied by itself, then the result is this much or less than this much. Okay, तो नाइन एट सेवन से करती हूँ तो सेवन टाइम्स सेवन सेवन जा sixty forty nine, sorry forty nine, carry four, eight seven जा fifty six, fifty six plus four sixty, carry six, nine seven जा sixty three, sixty three plus six is sixty nine, तो six nine zero nine, six nine zero nine. Okay, तो ये यहाँ से कैरी बोरो करेगा तो ये हो गया वन, ये हो गया एट, यहाँ पर क्या बचेगा इलेवन में से टू, टू एट्टी वन, और यहाँ पे nine eighty seven plus seven, nine eighty seven plus seven gives you fourteen, carry one, nine nine. तो यहाँ पर आ गया मेरे पास नाइन नाइन फोर। ठीक है, और ये वाले पेयर को अब आप यहाँ पर लिख दोगे two eight one zero zero. Now find the number here so that it is going to be multiplied by itself. The result is either this और less than this. So search the number.
If I am going to multiply nine nine four three, three से मल्टीप्लाई करती हूँ तो थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा twelve, carry one, four sorry nine three जा twenty seven, twenty eight, carry two, nine three जो होते हैं मेरे twenty seven plus two twenty nine, तो ये तो बड़ा हो रहा है, नहीं जाएगा। नाइन नाइन फोर टू टू ये हो जाएगा फोर एट नाइन टू जा eighteen, carry one, one nine eight eight four, तो two two one nine eight eight four. अब आपका रिमाइंडर निकाल लो इसमें जो भी आएगा, लेकिन आपने यहाँ पर क्या निकाल लिया है, स्क्वायर रूट निकाला है कर अप टू थ्री डेसिमल प्लेसेस तक, और आपको चाहिए कितना, correct to two decimal places, ये हमने अज्यूम कर लिया था। तो आप इसको राउंडेड ऑफ कर लोगे, आपका रिजल्ट आएगा। यहाँ पर रिमाइंडर बताओ कितना आ रहा है, यहाँ से कैरी बोरो की उसने, कितना हो गया टेन, टेन में से फोर गया सिक्स, यहाँ बचा नाइन वन, यहाँ पर भी टेन टू, टेन में से एट गए टू, और यहाँ पर बचता है मेरे पास एट, तो eight two one six is the remainder, ठीक है। और स्क्वायर रूट की वैल्यू कितनी आ रही है, क्या आ रहा है हमारे पास, square root of two four seven two nine zero zero zero, और you can write like this is equal to four point nine seven two. Now इसको हम राउंडेड ऑफ करेंगे तो कितना हो जाएगा, आप राउंड ऑफ करोगे अगर ये डेसिमल के बाद ज़्यादा होता है किससे, तो कितना हो गया राउंड ऑफ होने के बाद, देखो दो डेसिमल प्लेसेस के बाद टू है तो टू को हटा देंगे, फोर पॉइंट नाइन सेवन। वहीं पर अगर थर्ड डेसिमल प्लेस पे सिक्स होता तो वो फाइव से ज़्यादा होता, तो फाइव से अगर ज़्यादा होता तो यहाँ पर एक ऐड हो जाता, फोर पॉइंट नाइन एट हो जाता। तो यहाँ पर कितना आ गया इसका स्क्वायर रूट, four point nine seven. Clear? थोड़ा सा ये प्रोसेस बहुत लेंदी होती है, I know this, और हर स्टेप में बहुत ध्यान से करना होता है, एक स्टेप में भी कहीं पर भी गड़बड़, पूरा रिजल्ट गड़बड़। तो इसीलिए इस तरीके के क्वेश्चंस की ज़्यादा प्रैक्टिस करना, क्योंकि इससे कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आएगा। Now move to the another one. तो आप इसको निकालोगे up to four decimal places, so that after that you can round it off. अब यहाँ पर थ्री दिख रहा है तो थ्री को तुम कैसे निकालेंगे, इसमें तुम पेयरिंग भी नहीं कर सकते, तो हम इसमें क्या करेंगे, थ्री के बाद हम लगाएंगे डेसिमल, ठीक है, क्योंकि थ्री के बाद डेसिमल अगर आप लगाते हो उसके कितने भी जीरो पुट कर दोगे the original number remains three, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हमने डेसिमल लगाया, एक पेयर, दूसरा पेयर, तीसरा पेयर एंड फोर्थ पेयर। हम चार पेयर क्यों रख रहे हैं? क्योंकि हमें चार डेसिमल तक निकालना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम रखेंगे अपने वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लाइन के बीच में, तो three point zero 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 zero. Now क्या करेंगे, make the group in pairs. तो बिफोर द डेसिमल प्लेस हम चलते हैं राइट टू लेफ्ट, तो यानी pair is this one, and after the decimal place we move left to right, तो this one one pair, two pair, three pair, four pair, ठीक है। Now find the number, find the number which is going to be multiplied by itself so that the result is 3 और लेस देन 3। तो ऐसा कौन सा नंबर हो सकता है? 1 का स्क्वायर इज 1, 2 का स्क्वायर इज 4। अरे 2 पे आते ही 4 हो गया है यार, अब क्या करें? तो क्लियरली 1 ले लेते हैं ना, क्या इशू है? तो 1 1, तो यहाँ पर क्या आया 1 माइनस किया, रिमाइंडर बचा 2, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया 1 प्लस 1 इज 2, ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या लग जाएगा, after this integral part decimal है तो यहाँ पर भी डेसिमल लग गया। अब आप क्या करोगे, इस पेयर को यहाँ पर लिख लोगे तो टू डबल जीरो हो गया। अब हमें इस 2 के बगल में एक ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका रिजल्ट या तो 200 हो या फिर लेस देन 200 हो। तो हम करके देख लेते हैं। तो 25 5, 25 कैरी टू 125, 26 और 27 करके देख लो, सेवन सेवन जो फोर्टी नाइन कैरी फोर, तो ये हो गया 189, पास में पहुंच रहे हैं। 28 8 जा कितना होता है 64 कैरी 6 8 2 जा 16 22, यानी ये तो बड़ा हो गया ना। तो हम क्या करेंगे, 7 लेंगे, यहाँ पर भी आप 7 लोगे, ठीक है। कितना आ गया 189 आ गया। माइनस करोगे 10 में से 9 गए क्योंकि आपने कैरी बोरो की, यहाँ से 1 बचा, यहाँ पर भी 1 बचा। अब आप क्या करोगे, इस डेसिमल प्लेस को यहाँ पर ले लोगे 0 0, यहाँ पर 227 प्लस 7 होता है आपका, कितना होता है बच्चों, कर लो प्लस 27 प्लस 7, 7 और 7 हो गए 14, कैरी 1 34, 34। अब यहाँ पर ऐसा नंबर सर्च करना है, सोचो कौन सा नंबर होगा। अब हमें फिर से एक ऐसा नंबर लेना है 34 के बगल में, उस नंबर का अगर हम उससे ही मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट या तो ये आए या फिर लेस देन आए। तो 3 3 जा 9, 4 3 जा 12, कैरी 1, 3 3 जा 9 और 10, ठीक है। 3 4 4 करते हो, 4 से मल्टीप्लाई 16 17, ये तो बड़ा हो गया, यानी हमें यहीं पर रुकना पड़ेगा। तो 3 4 3 3 यहाँ पर आ गया, यहाँ पर क्या आ गया 1029।
ये बचेगा वन सेवन, और फिर से आप लिखोगे क्या यहाँ पर दो जीरो, और यहाँ पर three four three plus three is three four six. अब आपको फिर से यहाँ पर एक और नंबर लाना है, है ना। सोचो वो कौन सा नंबर होगा, तो बिल्कुल अब सोचते हैं फिर से, तो करते हैं। चलो three four six two two हो गया आपका फोर ट्वेल्व नाइन एंड सिक्स। फिर three four six three three, it will comes out nine eighteen carry one thirteen carry one. ये तो बहुत बड़ा हो गया, नहीं जा सकते, यानी यहीं पर रुकना है। तो थ्री फोर सिक्स टू, यहाँ पर भी टू और यहाँ पर आ गया सिक्स नाइन टू फोर। अब क्या माइनस करो, टेन में से फोर गए सिक्स, नाइन में से टू गया, कितना बचा जल्दी बताओ। तो आप कहोगे यहाँ पर नाइन में से टू गया तो मेरे पास बच रहा है सेवन, एंड फिर से यहाँ पर कितना बचेगा जल्दी बताओ, यहाँ पर कितना हुआ टेन, यानी वन। अब यहाँ पर फिर से आप लिख दोगे ये और जीरो डबल जीरो, तो यहाँ पर फिर टू ऐड होगा तो ये हो जाएगा थ्री फोर सिक्स फोर। अब क्या करें, अब क्या करें सोचो। अब हमें क्या चाहिए, हमें फिर से एक ऐसा नंबर यहाँ पर लाना है जिसका रिजल्ट या तो ये हो या तो फिर क्या हो, या तो फिर इससे छोटा हो। तो हम वो नंबर सोचते हैं, तो हम फिर से करके देखते हैं। Three four six four two two, ये हो जाएगा मेरा four eight twelve nine six nine two eight four, यानी ये तो बहुत बड़ा है, ये तो सेवनटीन में ही है, तो या तो यहाँ नहीं जा सकते हम। तो अब हम क्या करें सोचो, अब हम सिंपली यहाँ पर जीरो रख देंगे और यहाँ पर भी जीरो रख देंगे। उसके बाद हमारे पास फोर डिजिट तक हमने ये निकाला, तो ये आ रहा है square root of three is one point seven three two zero. अब इसको हम राउंड ऑफ कर लेंगे अप टू थ्री डेसिमल प्लेसेस, तो ये हो जाएगा one point seven three two is the answer of the square root three. ठीक है, तो कितना लंबे प्रोसेस है, इनके सारे क्वेश्चंस ऐसे ही होने वाले हैं। तो प्लीज़ एक एक स्टेप को मैं बार बार इतना स्लोली स्लोली बोल रही हूँ कि ऐसा करेंगे, ऐसा नंबर लेंगे, ताकि वो आपके दिमाग में ना सबकॉन्शियस माइंड में अच्छे से स्टोर हो जाए। तो जब भी आप कभी बहुत दिनों के बाद भी ट्राई करो Long Division Method, तो कुछ तो याद रहे। तो इसलिए इसकी मोर प्रैक्टिस करना, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे हम next example. This is a good question because ये आपके लिए किसमें लिखा है, पूरे सेंटेंस में लिखा है, और काफ़ी बच्चों की मेंटेलिटी में ये होता है सेंटेंस में जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत डिफिकल्ट होते हैं।
है ना, सही बोल रही हूँ ना? कमेंट सेक्शन में बताना। तो क्या है, find the least number that must be subtracted from 2433 so that the remainder is a perfect square. जो रिमाइंडर है वो परफेक्ट स्क्वायर हो, ठीक है। तो पहले सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, इसको इस तरीके से इसमें रख दिया 2433, make the pairs, group in pair from the right to left, pairs बना दिए। Now search the number whose square is either 24 और लेस देन 24, ठीक है। तो 4 square is 16 and 5 square is 25 which is greater than 24, then take the 4 1। तो 4 का मल्टीप्लाई 4 से करेंगे 16 आएगा, एंड यहाँ पर 14 में से 6 गया क्योंकि कैरी क्या बोरो करोगे, 8 बचा, एंड इस पेयर को यहाँ पर लिख दोगे 833। यहाँ पर क्या होगा, 4 प्लस 4 इज 8। Now take the number, search करते हैं। तो अगर मैं 89 लेती हूँ, 9 जा, तो ये हो गया 9 9 जा 81, कैरी 8, ए नाइन से, अ, नाइन एट जा 72 प्लस 8, 72 प्लस 8 कितना होता है 80, तो 801, 9 9 8 0 1, तो कितना हुआ 2 3। सो द रिमाइंडर इज 32। अगर इस रिमाइंडर को अगर हम इस नंबर से माइनस करते हैं, क्योंकि यही लीस्ट नंबर होगा, after subtracted from this number the answer is a perfect square. तो करके देखते हैं। तो 2433 में से अगर हमने 32 को माइनस कर रहा, रिजल्ट क्या आया 1024। तो अब ये जो नंबर है हमारा, this is a perfect square. Check करना है, चेक भी कर लो, कोई इशू नहीं है मुझे। तो यहाँ पर इसको रखो 2401, मेक द पेयर्स, पेयर्स बनाया 4 4 16 8 0 1, यहाँ हो गया 8, ये हो गया 9 9 8 0 1, रिमाइंडर इज 0। बिल्कुल सही। तो यानी 2401 क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर है जिसका परफेक्ट अंडर स्क्वायर रूट क्या है, 49 है। तो आप क्या लिखोगे, hence the least number that must be subtracted from the 2433 so that the remainder is a perfect square, that is your number 32। Clearly हमने चेक भी करके आपको दिखा दिया। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। सो फाइनली हम आ चुके हैं अपनी एक्सरसाइज 3B पर, जिसके फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, find the square root of first. Second part लिया है हमने, फोर्थ लिया है, फिफ्थ लिया है, बहुत सारे पार्ट्स हैं। जितने भी पार्ट्स इसके वो हैं उसका मतलब है वो आपको ट्राई करना है, ठीक है। तो हम अभी करते हैं सेकंड पार्ट से। सेकंड पार्ट में स्क्वायर रूट इसका निकालना है, यानी इसको हम इस तरीके से रखेंगे 7744। Now make the pairs from the right to left. Okay, Now take the number whose square is either 77 or less than 7. If we are going to see that 6 square is 36 and a 7 square is 49, uh, 8 square is 64 and 9 square is 81, which is greater than 77. So we have to take the 8 1. 8 8 कितना हो गया? 64. माइनस करेंगे, 7 में से 4 गया 3, यहाँ पर हुआ 1 एंड आप इस पेयर को यहाँ पर लिख देंगे and this 8 plus 8 is 16. Now search the number. हमें फिर से नंबर को सर्च करना है तो चलो करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं लेती हूँ 1644 तो कितना हो जाएगा? 4 4 जा 16 कैरी 1 और, और 6 4 जा 24 5 2 और ये हो गया मेरा 656। Now take another number, 168 ले लेते हैं। तो ये कितना हो गया? 8 8 जा 64 कैरी 6 48। 48 प्लस 6 कितने होंगे बच्चों? 48 प्लस 6 54 कैरी 5 8 1 जा 8, 8 plus 5 is 1 3 4 4। Yes we got the number. तो हमें 168 और यहाँ पर भी 8, यहाँ पर आ गया 1344 and the remainder will become 0। Therefore the square root of square root of 7744 is 88. Second part done. Now come to the fourth part. Fourth part करते हैं, ठीक है। वो क्या है हमारा डेसिमल वाला। डेसिमल के बाद कितने हैं? इवन डिजिट्स है। पहले तो ये चेक कर लो, बिल्कुल है भाई इवन डिजिट्स है, तो इसका भी स्क्वायर रूट पॉसिबल है। तो यहाँ पर 0.2916 मैंने लिखा। डेसिमल के पहले जितने भी नंबर होते हैं उसमें हम ग्रुपिंग करते हैं राइट टू लेफ्ट, और डेसिमल के बाद left to right, left to right. तो ये, ये और ये एक, तो 0 0 आ गया, डेसिमल लग गया, ठीक है। यहाँ पर भी 0 ऐसे ही लिख दिया मैंने, 0 प्लस 0 इज 0। यहाँ पर आ गया आपका रिमाइंडर और यहाँ पर आप लिख दोगे अपना ये वाला pair, that is your 29। Now search the number. तो 5 5 जा 25, 6 6 जा 36 ज्यादा हो जाएगा, तो टेक 5 5 हियर।
तो क्या हुआ मेरे पास यहाँ पर 25, ये तो 0, ये 4 हुआ, फिर आप पेयर यहाँ लिख दोगे तो 4 1 6, और यहाँ पर क्या हो गया 5 plus 5 is 10। Now again search the number, तो मैं नंबर लेती हूँ 4, बगल में इसके 4 से मल्टीप्लाई करो, 4 4 जा 16, and this one is also, yes we got the number, therefore 4 and 4, 4 1 6, the remainder is 0। तो रिजल्ट क्या आ गया, the square root of 0.2916 is 0.54। ये इसका आंसर हो गया। अब हम किसको देखेंगे, हमारे फिफ्थ पार्ट को। So find the square root of 0.001225। Here is also a even digits after the decimal, तो इसका भी पॉसिबल है। डेसिमल के पहले पेयरिंग राइट टू लेफ्ट तो पेयर, डेसिमल के बाद लेफ्ट टू राइट तो मेक पेयर्स। फर्स्ट स्टेप में हमेशा ही पेयर्स बनाने हैं। अब मैं यहाँ पर जीरो वाला पोर्शन एज इट इज यहाँ पर लिख देती हूँ, ये तो जीरो रहा जीरो, और इस पेयर का भी एक जीरो आ गया, ठीक है, खत्म हो गया। हम सिर्फ इस नंबर को देख रहे हैं। अब हमें अगर 12 चाहिए, अगर हमें 12 चाहिए तो क्या होगा, ऐसा नंबर देना पड़ेगा जिसका रिजल्ट, जिसका मल्टीप्लाई अगर उसी से करते हैं तो रिजल्ट या तो 12 हो या से उससे छोटा हो। तो 4 4 जा 16, 3 3 जा 9, तो 3 बचेगा, 3 ही रह जाएगा, 3 3 जा 9 है तो, तो मैंने इसको यहाँ पर लिखा और ये हो जाएगा मेरा माइनस करने पर कितना, 3 हुआ। पेयर यहाँ पर लिख दो 325, यहाँ पर आ गया 3 प्लस 3 इज 6। नाउ यहाँ पर हमें ऐसा नंबर सर्च करना है, तो अगर मैं नंबर लेती हूँ 65 5, तो ये हो गया 25 कैरी 2 32, तो 65 325, रिमाइंडर इज 0, therefore the square root of 0.001225 is 0.035। अब ये जो 0 वाला हमने हटाया, इसके हमने पहले भी ऐसे क्वेश्चंस किए हैं, तो आप चाहो तो उस तरीके से भी कर सकते हो या तो इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो हमने इन तीनों को सॉल्व कर लिया, अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे हम सेकंड क्वेश्चन की, जिसमें भी हमें स्क्वायर रूट ही निकालना है। इसमें हमने लिए हैं दो पार्ट, रिमेनिंग पार्ट आपको खुद करने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट को करते हैं। तो फर्स्ट क्या है मेरे पास, 4.2025। ओके चलो, तो इसका कैसे निकालेंगे, इसमें वर्टिकल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन और उसमें हमने रख दिया, ठीक है, मेक पेयर्स, डेसिमल के पहले राइट टू लेफ्ट, डेसिमल के बाद लेफ्ट टू राइट, ठीक है। टेक द नंबर, तो भैया इसके लिए तो पता ही है टू टू जब फोर होता है तो 4 हो गया, डेसिमल गया, यहाँ पर 4 आ गया, यहाँ पर आप क्या लिख लोगे 20, अब आती है बात, अब यहाँ पर डेसिमल लग जाएगा ना, क्योंकि इंटीग्रल पार्ट फिनिश हो गया है, डेसिमल पार्ट शुरू हो गया, उसके पहले आपको डेसिमल लगाना है तो डेसिमल लग गया। अब हमें एक ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका मल्टीप्लाई अगर उससे करते हो तो रिजल्ट या तो ट्वेंटी आए या तो फिर उससे छोटा आए। तो ऐसा कोई नंबर पॉसिबल है यहाँ पर? नहीं है, सबका जो रिजल्ट है वो ट्वेंटी से तो ज़्यादा ही आएगा। अब क्या करें बताओ मुझे, अब क्या करें? तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम एक ज़ीरो पहले पुट कर लेंगे, ठीक है, और फिर हम डायरेक्ट ये वाला पेयर यहाँ पर लिख लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे ज़ीरो लगाया है तो हमने यहाँ पर एक पेयर लिख लिया। Now search the number, zero के बगल में आप एक ऐसा नंबर रखेंगे जिसका मल्टीप्लाई उसी से करेंगे तो रिजल्ट ये आए, तो twenty five and this is twenty, तो यहाँ पर हो गया है। और यहाँ पर भी आपने जो ज़ीरो रखा वो यहाँ पर भी ज़ीरो आएगा, फोर ज़ीरो फाइव, रिमाइंडर हो गया ज़ीरो। तो आपने क्या किया, जैसे आपको ट्वेंटी जो है वो छोटा लग रहा था, कैलकुलेशन नहीं पॉसिबल होती, तो हमने यहाँ पर ज़ीरो पुट किया, एक ज़ीरो यहाँ पर पुट किया और उसको पुट करने के बाद हमने यहाँ पर एक पेयर नीचे लिख लिया। तो अब ये हो गया, फिर हमने सर्च किया, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम इसके सेकंड क्वेश्चन पर। So what is the second question, इसको भी रख देते हैं, रखा five three one point seven six three six, even digits हैं आफ्टर डेसिमल, स्क्वायर रूट पॉसिबल है। ये पे राइट टू लेफ्ट पेयर्स बना दिए यहाँ पर इस डायरेक्शन में, तो ये एक पेयर हो गया, ये एक पेयर हो गया, ठीक है। नाउ फाइंड, तो ये फाइव से ऐसा नंबर जिसका मल्टीप्लाई उसी से करेंगे तो वो तो फाइव हो या फाइव से छोटा हो तो वो तो टू ही है। बहुत बार कर चुके हैं, अभी तक सबको समझ में आ ही गया होगा। वन थ्री वन, इस पेयर को हमने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पर क्या आ गया, फोर आ गया। अब हमें यहाँ पर ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका रिजल्ट ये हो या तो उससे छोटा हो, तो वो रिजल्ट क्या होगा हमारा, four two two eighty four, four three three one two nine, तो ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वन टू नाइन, माइनस करो, इलेवन में से नाइन गए, कितने बचेंगे टू, और फिर आप इस वाले पेयर को यहाँ पर लिखेंगे जो कि डेसिमल के बाद है, यानी अब डेसिमल यहाँ पर लग जाएगा। यहाँ पर आप थ्री ऐड कर दोगे वही, तो फोर्टी सिक्स। अब यहाँ पर आप कोई भी नंबर लेकर आओगे उसका जो मल्टीप्लाई करोगे उसी से जो रिजल्ट आएगा ना वो टू सेवन सिक्स से ज़्यादा ही आएगा। फिर से क्या करें, ज़ीरो पुट कर लो, यहाँ पर भी ज़ीरो रख लो एंड एक और पेयर को यहाँ पर लिख लो, that is your three six.
अब हम एक ऐसा नंबर ढूंढेंगे यहाँ पर जिसका मल्टीप्लाई उससे करें तो रिजल्ट या तो ये हो या तो इससे छोटा हो। तो फिर सर्च करते हैं तो four six zero four four, four four जा सिक्सटीन, सिक्स फोर जा twenty four, carry two, four four जा सिक्सटीन, रिजल्ट क्या हुआ सिक्सटीन प्लस टू इज एटीन, तो ये तो बहुत छोटा है। फिर से और नंबर लो, four zero four six zero six, ये हुआ थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जो थर्टी सिक्स कैरी थ्री, अब आ गया two seven six three six. Match करो, बिल्कुल मैच कर रहा है, तो यहाँ पर सिक्स रखो, यहाँ पर भी सिक्स रखो और ये हमारा हो गया remainder zero. Therefore the square root of this number is this one. Clear? तो बाकी रिमेनिंग पोर्शन आप खुद ट्राई करो, फिर भी नहीं होते तो you can ask me on the LearnoHub website पर एक आस्क क्वेश्चन सेक्शन मॉड्यूल बनाया गया है जहां पर आप पूछेंगे एंड I will try जितना जल्दी हो सके उसको आपको आंसर करने का। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। अभी हम देखने वाले हैं question three from the exercise three B, find the square root of fifth part हम कर रहे हैं, बाकी रिमेनिंग पार्ट्स आप खुद करेंगे। और ये आपको हाई बोल रहा है, इसको जल्दी से हाई बोल दो। ठीक है, अब चलो करते हैं। क्या बोला है कि five point two zero zero five correct to two places of decimal, यानी दो प्लेसेस तक निकालना है। ठीक है, करते हैं। तो five point two zero five make the pairs, इससे ऐसे बनेंगे, यहाँ से लेफ्ट टू राइट बनेंगे, है ना। ठीक है, अब क्या करोगे, ऐसा नंबर चूज करोगे जिसका खुद में मल्टीप्लाई करने के बाद या तो फाइव आए या फाइव से छोटा नंबर आए। वो कौन सा नंबर है आपका, टू फोर वन। यहाँ पे डेसिमल, यहाँ पर आ गया फोर। अब इस पेयर को यहाँ पर लिख लोगे one two zero. Now multiply and search that number, यहाँ पे इसके बगल में जिसका मल्टीप्लाई उससे करो या तो रिजल्ट ये आए, इससे छोटा है। तो अगर फोर थ्री करते हो, फोर्टी थ्री मल्टीप्लाई थ्री करते हो तो नाइन और वन टू नाइन ज़्यादा हो रहा है, यानी टू। तो ये हो गया आपका एट्टी फोर, माइनस करोगे सिक्स और थ्री। यहाँ पर क्या करोगे आप, यहाँ पर आप गया आपका फोर फोर आ गया। अब क्या करोगे बताओ, अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पेयर को यहाँ पर लिख देंगे तो थ्री सिक्स जीरो फाइव। अब हम इसके बगल में एक ऐसा नंबर लेकर आएंगे जिसका उसमें मल्टीप्लाई करें तो रिजल्ट हमारा ये आए या फिर इससे छोटा है। तो forty four five twenty carry two, ये हो गया टू टू। गड़बड़ कराना मैंने बिल्कुल गड़बड़ की है, क्या मतलब।
Forty four five, four four five, five से multiply twenty five carry two, twenty two carry two, two two, नहीं होगा ये भी। अब हम क्या करते हैं, four four eight eight, eight eight जा सिक्सटी फोर कैरी सिक्स, एट फोर जा thirty two, thirty two plus six thirty eight carry three, eight four जा thirty two, thirty two plus three is thirty five. ये तो बहुत पास में पहुंच गया, यानी यही होगा। तो एट एट ये हो गया आपका थ्री फाइव एट फोर। एंड यहाँ पर आप देखोगे कि अब आपका जो रिमाइंडर है वो कितना आ रहा है, one two twenty one is the remainder. ठीक है, अब आपको क्या निकाला था, correct to two places of decimal, two places तक तो आ चुका है, कोई इशू नहीं है। इसके बाद भी अगर आपको थ्री प्लेसेस के बाद आपको राउंड ऑफ करने का मन है तो यहाँ पर हो जाएगा एट और एट सिक्सटीन, फोर फाइव सिक्स। आपको यहाँ पे एक जीरो लाना पड़ेगा, यानी आपको यहाँ पे जीरो। तो इसका रिजल्ट क्या हुआ कि under root of five point two zero zero five is two point two eight zero और you can say two point two eight. ठीक है, हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट। अब हम बात करेंगे फोर्थ क्वेश्चन में, और फोर्थ क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा एक पार्ट बहुत बहुत डिफरेंट दिखा बिकॉज इसमें मिक्स फ्रैक्शन था, तो मुझे लगा इसको हमें कर लेना चाहिए। क्वेश्चन क्या है कि find the square root of the each of the following correct to three decimal places, sorry two decimal places. तो आप थ्री डेसिमल प्लेसेस तक निकालो, उसको राउंड आउट कर दो। ठीक है, तो इसको कैसे करेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन है तो इसको पहले तो हम कन्वर्ट करेंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो कैसे करते हैं, फाइव थ्री जा fifteen, five multiply three plus four plus upon sorry five, कितना हो गया, fifteen plus four is nineteen, nineteen upon five. Now इसको डिवाइड कर लो, आप डिवाइड करते हैं तो नाइनटीन फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, रिमाइंडर कितना बचा फोर, पॉइंट लगाओगे जीरो थ्री पॉइंट एट, तो ये इसका कितना आ गया number three point eight. Now take the square root of this one. कैसे निकालोगे, यहाँ तो और डिजिट है, तो क्या करेंगे हम, कितने भी जीरो लगा दे डेसिमल के बाद वैल्यू हमारी चेंज नहीं होगी। हम कितने लगाएंगे जिससे हमारा टू डेसिमल प्लेसेस, या फिर आप कह सकते हो कि करेक्ट टू, टू डेसिमल प्लेसेस, या फिर आप थ्री डेसिमल प्लेसेस तक उसको निकाल पाओ। तो हम यहाँ पे जीरो, ये एक पेयर हो गया, ठीक कर लेते हैं अब। तो इसको आप इस तरीके से रखो, यहाँ पर रखो three point eight zero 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 zero, point decimal के पहले राइट टू लेफ्ट एक पेयर, डेसिमल के बाद left to right, make the pairs, बना दिए पेयर्स।
ऐसा नंबर चूज करो जिसका खुद में मल्टीप्लाई करो थ्री आया थ्री से छोटा है तो वो तो सिर्फ वन है, वन आपके पास बचा रिमाइंडर टू। अब आप ये वाला पेयर को यहाँ पर लिख लोगे टू एट जीरो, ये कितना हो गया टू, वन प्लस वन। यहाँ पर ये डेसिमल आ जाएगा बिकॉज इंटीग्रल पार्ट आपका फिनिश हुआ है। अब आपको यहाँ पर एक ऐसा नंबर लाना है जिसका आप मल्टीप्लाई इससे करते हो उसी नंबर से, तो आपका रिजल्ट जो है टू एट्टी आए या फिर उससे छोटा है। तो ऐसा नंबर सर्च करो, तो आप क्या करोगे टू नाइन नाइन, नाइन नाइन जा एट्टी वन कैरी एट, नाइन टू जा एटीन, एटीन प्लस एट इज ट्वेंटी सिक्स, यानी नियर बाय। टेन से करोगे तो टू नाइन्टी जो कि ग्रेटर हो जाएगा, तो बचा क्या सिर्फ नाइन। यहाँ पर भी आ गया नाइन, टू सिक्सटी वन हुआ, ये कितना हुआ नाइन, ये पे कितना बचा, बोरो यहाँ से किया है तो यहाँ पर रह गया सेवन, सेवन में से सिक्स गया वन, और आप फिर से ये दो पेयर यहाँ पे लिख लोगे और यहाँ पर नाइन नाइन एटीन थर्टी एट हो गया। अब आपको फिर से एक ऐसा नंबर सर्च करना है जिसका मल्टीप्लाई अगर आप उसी में करते हो तो नाइनटीन हंड्रेड आए या फिर उससे छोटा हो, तो thirty eight five five, five five से ट्वेंटी फाइव कैरी टू, एट फाइव जो फोर्टी, फोर्टी टू कैरी फोर, फाइव थ्री जो फिफ्टीन और फोर नाइनटीन, यानी ये तो बड़ा हो गया, तो यानी अब क्या बचा फोर वाला, फोर जस्ट सिक्सटीन कैरी वन, थ्री थ्री फोर थ्री जो ट्वेल्व फिफ्टीन, तो यहाँ पर आपके पास आ गया फोर फोर और यहाँ पर आया फिफ्टीन थर्टी सिक्स। यहाँ से बोरो किया फोर, यहाँ पर नाइन सिक्स और यहाँ पर कितना रह जाएगा फिर एट, एट में से फाइव थ्री, तो और फिर से एक पेयर ले लोगे थ्री सिक्स फोर जीरो जीरो, यहाँ पर कितना आ जाएगा फोर ऐड करोगे एट एट थ्री। अब आपको एक ऐसा नंबर फिर यहाँ पे रखना है जिसका रिजल्ट ये हो या फिर इससे छोटा हो, तो फिर से रखते हैं, तो three eight eight four four sixteen carry one thirty three three thirty five के थ्री ट्वेल्व फिफ्टीन, तो बहुत छोटा है, तो थ्री एट एट सिक्स सिक्स, थ्री सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स कैरी थ्री, एट सिक्स जा forty eight, forty eight plus three fifty one carry five, eight six जा फोर्टी एट, फोर्टी एट प्लस फाइव कितना होगा बच्चों, forty eight plus five fifty three carry five, six three जा एटीन, एटीन प्लस फाइव इज आपका हो जाता है ट्वेंटी थ्री, यानी ये भी बहुत छोटा है। अब हम क्या लेते हैं, हम सबसे बड़ा ही नंबर अभी ले लेते हैं नाइन। नाइन नाइन जा eighty one carry eight, seventy two plus eight eighty eight, seventy two plus eight eighty eight, nine three जा twenty seven, twenty seven plus eight thirty five. तो यहाँ पर आ गया नाइन, यहाँ पर आ गया नाइन, तो आपका जो स्क्वायर रूट है वो कितना हो जाएगा, अपने कहाँ तक निकाला है, अप टू थ्री डेसिमल प्लेसेस हमने अभी निकाला है। अब इसको हम राउंड ऑफ करेंगे तो वन पॉइंट नाइन फोर नाइन आपका आया है। राउंड ऑफ करोगे correct to two decimal places it will comes out one point nine five. जब हमारे पास इसके बगल का नंबर फाइव से ज़्यादा है तो यहाँ पर हम प्लस वन कर देते हैं और ये हो गया one point nine five is the square root of this one. अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन की, जिसमें है कि for each of the following find the least number that must be subtracted so that the resulting number is a perfect square. Okay, निकालते हैं, हमने एक एग्जाम्पल भी किया है तो सबको आइडिया तो थोड़ा बहुत होगा ही। तो फर्स्ट में देखते हैं सेवन नाइन सिक्स का हमें निकालना है। पेयर बनाएंगे कैसे, राइट टू लेफ्ट हो गया पेयर। ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसका मल्टीप्लाई उसमें करें तो या तो सेवन आए या फिर उससे छोटा हो। तो थ्री थ्री जो नाइन, तो यहाँ पर हो गया टू टू फोर, यहाँ पर बच्चा थ्री, इस पेयर को यहाँ पर लिख दो थ्री नाइन सिक्स, यहाँ पर हो गया फोर। अब फोर के बगल में भी हमें ऐसा नंबर ढूंढना है, सिक्स सिक्स जो thirty six carry three, twenty four और twenty seven, forty seven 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 जो forty nine carry four, seven four जो twenty eight, twenty eight plus four three two nine, forty eight, eight eight जो सिक्सटी फोर कैरी सिक्स, एट फोर जो thirty two, thirty two plus six is thirty eight, यानी यही नियर बाई है। तो ये हो गया आपका फोर्टी एट और एट, यहाँ पर बचेगा थ्री एट्टी फोर, तो रिमाइंडर बचा आपके पास two and one, so twelve is the remainder. तो यानी the least number is going to be subtracted from seven nine six so that the number will become a perfect square is twelve. तो सेवन नाइन सिक्स में से अगर ट्वेल्व माइनस करते हो तो रिजल्ट आएगा फोर एट, तो सेवन एट्टी फोर जो है आपका एक परफेक्ट स्क्वायर होगा। चेक भी करके दिखा दूं क्या, सिर्फ इसका करके दिखाऊंगी, इसका करके नहीं दिखाऊंगी चेक, ठीक है, ट्रस्ट कर लेना। ओके चलो सेवन एट्टी फोर पेयर बना दिए हमने, टू टू फोर और ये बचेगा आपके पास थ्री और आपका पेयर आ गया यहाँ पे फोर फोर्टी एट और थ्री एट्टी फोर आ गया ना, तो ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा, यानी लीस्ट नंबर क्या हुआ सब्ट्रैक्ट करने वाला, 12। अब हम क्या करेंगे इसका सेकंड पार्ट, 1886 लो इसका 1886, ठीक है। तो पेयरिंग करो राइट टू लेफ्ट। अब हो जाएगा आपका सिक्स सिक्स जो थर्टी सिक्स होता है, आपको क्या करना है, एटीन से छोट, एटीन आए या तो एटीन से छोटा है, तो टू टू जो फोर, थ्री थ्री जो नाइन, फोर फोर जो सिक्सटीन, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, यानी फोर फोर जो सिक्सटीन, तो ये हो गया माइनस टू, यहाँ पर फोर प्लस फोर एट, ये आप पेयर लिख लोगे एट्टी सिक्स। अब एट के बगल में एक ऐसा नंबर ढूंढोगे तो ये होगा eight three three nine twenty four, eight four four sixteen, ये हो गया थर्टी थ्री, ये तो बड़ा हो गया यानी थ्री टाइम्स हुआ टू फोर्टी नाइन। सिक्सटीन में से यहाँ से कैरी बोरो करो, सिक्सटीन में से नाइन गया, कितना बचा सेवन, और यहाँ पर रह गया आपका सेवन, सेवन में से फोर गया थर्टी सेवन। तो thirty seven is the least number which is going to be subtracted from one eight eight six. The result is, क्या होगा रिजल्ट आपका, परफेक्ट स्क्वायर होगा। ये सिक्सटीन, सिक्सटीन में से सेवन गया, आपके बचेंगे नाइन, यहाँ पर हो गया आपके पास सेवन, सेवन में से थ्री गया फोर, तो eighteen forty nine, eighteen forty nine is a perfect square. इसको आप चेक करके देखना आपका रिजल्ट क्या आता है, मुझे बताना, ओके। तो चलिए बात करेंगे question number six from the exercise three B, जिसमें क्या बोला है कि for each of the following find the least number that must be added. इस वर्ड पे ध्यान देना क्योंकि अभी तक हमने इस ऐड वाला क्वेश्चन एक भी नहीं किया है। So that the resulting number is a perfect square, ठीक है। तो इसमें हमने दो पार्ट लिए, रिमेनिंग पार्ट को खुद करने हैं, क्लियर। तो चलो फर्स्ट पार्ट देखें। तो यहाँ पर इसको रखा, पेयर कैसे बनाएंगे, राइट टू लेफ्ट। अगर फाइव है तो ऐसा नंबर चूज करेंगे जिसका खुद में मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो फाइव आए, इससे छोटा है तो टू टू फोर, ये बच्चा, ये हमने पेयर यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पर आ गया फोर। अब हमें फोर के बगल में एक ऐसा नंबर लाना है जिसका मल्टीप्लाई करें तो रिजल्ट आया तो ये या तो इससे छोटा। तो अगर हम फोर थ्री टाइम करते हैं, फोर्टी थ्री मल्टीप्लाई थ्री करते हैं तो ये आएगा आपका वन टू नाइन। तो हमें क्या करना पड़ेगा, एट्टी फोर, तो two two eighty four and gives you the result. यहाँ से कैरी बोरो करो, इलेवन, इलेवन में से फोर सेवन और ट्वेंटी सेवन। अब क्लियरली यहाँ से दिख रहा है कि जो ट्वेंटी टू का स्क्वायर होगा, ट्वेंटी टू का square is less than five one one. क्या होता है ट्वेंटी टू का स्क्वायर, निकाल लो, फोर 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 यानी फोर एट्टी फोर। तो 484 is less than 511, ठीक है। अब अगर इस 22 के बाद अगर हम एक नंबर इस 22 में ऐड कर दे तो हमारा क्या आएगा रिजल्ट? 529। क्यों होगा? 23 का स्क्वायर होता है 529। Now here you can see, अगर मैं इस 529 में से इस 511 को माइनस करती हूँ तो मेरा रिजल्ट आएगा 818। अब अगर इस 18 को अगर मैं इस 511 में ऐड कर दूंगी तो मेरा रिजल्ट क्या आएगा? ये 529। और ये 529 क्या है? एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो यही तो क्वेश्चन में था कि कौन सा वो लीस्ट नंबर है जिसको आप इसमें ऐड करो तो जो रिजल्ट बन जाए वो क्या बन जाए, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो हमने क्या किया, हमने इसको करा 22 का देखा, भाई 484 है, लेकिन वो तो छोटा है तो वो तो एक्सेप्टेबल होगा नहीं क्योंकि उसमें इसका रिमाइंडर भी था। तो हमने इसके बाद वाला नंबर लिया 23, 23 का स्क्वायर होता है 529 और इस 529 और इस 511 के बीच का जो डिफरेंस है that is 18। यही 18 को अगर हम इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा रिजल्ट क्या हो गया बच्चों? परफेक्ट स्क्वायर हो गया। क्लियर? अब हम देखेंगे इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट क्या है? 7172। इसको हम रख देंगे इस तरीके से, 7172, make the pairs from the left right to left बना दिया। अब ऐसा नंबर सोचो जिसका स्क्वायर जो है वो 71 से छोटा हो या 71 हो, तो एट एट जा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन जा एटी वन, यानी 8 ले लेते हैं, 64। यहाँ से कैरी बोरो की उसने 11 हो गया, 7। Now write this pair 772, here 8 plus 8 is 16। Now take the another number जिसको आप उसी से मल्टीप्लाई करो रिजल्ट आए इतना या फिर उससे छोटा। तो अगर मैं 1655 करती हूँ तो रिजल्ट क्या आएगा? फाइव फाइव से twenty five, carry two, thirty two, carry three, यानी ये तो एट ट्वेंटी फाइव हो गया, बड़ा हो गया। 1654 कर लो अब, फोर फोर जा सिक्सटीन, कैरी वन, सिक्स फोर जा twenty four, twenty five two, six five six, तो फोर सिक्स फाइव सिक्स। अब इसमें से कैरी बोरो करो, कितना बचेगा? Twelve six one, sixteen is the remainder. तो here you can see कि जो 84 का स्क्वायर होगा that is less than 7172, और इस 84 के बाद वाले जस्ट बाद वाला नंबर जो होगा that is your 85। 85 का जो स्क्वायर है वो कितना होता है, सोचे करके देखते हैं भाई, सोचेंगे क्या, निकालना ही पड़ेगा। 85, 85 मल्टीप्लाई फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, कैरी टू, फोर्टी टू, एट फाइव ज़ा फोर्टी, कैरी फोर, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, यानी सिक्सटी एट, फाइव टू, सेवन टू टू फाइव। तो ये हो गया आपका सेवन टू टू फाइव। यानी इस नंबर को अगर मुझे परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो मुझे क्या करना है, मुझे इसमें कुछ तो ऐड करना पड़ेगा जिससे ये आए। वो कितना ऐड करेंगे, वो कैसे निकालेंगे, सेवन टू टू फाइव में से सेवन वन सेवन टू को आप माइनस कर दो। थ्री फाइव में से टू गया थ्री, यहाँ से को कैरी बोरो किया ट्वेल्व, ट्वेल्व में से सेवन गया फाइव। इसमें अगर आप फिफ्टी थ्री ऐड करते हो तो जो आपका रिजल्ट है वो हो जाएगा seven two two five, which is your perfect square. तो the least number which is going to be added to this number is fifty three, so that the answer is perfect square. Clear? तो ये क्वेश्चन भी हो गया सॉल्व। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की, which is a very good question for you, that is find the square root of seven. सबसे पहले आपको स्क्वायर रूट निकालना है सेवन का, correct to two decimal places, यानी आपको थ्री डेसिमल तक निकालोगे और उसको आप राउंड ऑफ कर लोगे। Then use that value to find the value of this one, that is under root four plus under root seven upon four minus under root seven, correct to three significant digits. ठीक है भाई, कर लेते हैं इसको भी। तो पहले सबसे पहले तो स्क्वायर रूट ऑफ सेवन निकालेंगे। तो सेवन को मैं क्या लिख सकती हूँ, सेवन के बाद डेसिमल लगा के कितने भी जीरो लगा दूं क्या रहेगा, वैल्यू तो सेवन ही रहेगी। और मुझे कितना चाहिए, थ्री डेसिमल तक निकालूंगी तब जाके राउंड ऑफ करूंगी, यानी मैं यहाँ पर थ्री का जस्ट डबल जीरो लगा दूंगी, that means six. अब पेयरिंग करूंगी, डेसिमल के बाद राइट टू लेफ्ट कर दो और डेसिमल के पहले right to left, right to left and left to right. ठीक है, यहाँ पर लेफ्ट टू राइट और यहाँ पर राइट टू लेफ्ट। ठीक है, अब करें इसको सॉल्व। चलो यहाँ पर पेयर सिंगल है तो थ्री थ्री जा नाइन होता है, टू टू जा फोर, तो टू हुआ, टू हुआ, फोर हुआ, माइनस करोगे सेवन में से फोर गए थ्री, यहाँ पर आपका एक डेसिमल लग गया और यहाँ पर आ गया आपका फोर। ठीक है, आप इस डबल जीरो के यहाँ पर लिख लोगे। ओके, अब यहाँ पर एक ऐसा नंबर लाना पड़ेगा जिसका मल्टीप्लाई अगर उसी में करते हो तो रिजल्ट थ्री हंड्रेड हो या थ्री हंड्रेड से छोटा। तो four five twenty five twenty two, four six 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 thirty six carry three, six four जो twenty four and twenty seven, four seven seven forty nine, four twenty eight three twenty nine, यानी ये तो बड़ा हो गया, यहाँ पे सिक्स पे रुकना पड़ेगा। तो सिक्स सिक्स ये कितना हुआ है टू सेवन सिक्स, माइनस करोगे यहाँ से कैरी बोरो करो, फोर नाइन में से सेवन गया टू, फिर से आपके दो जीरो आ जाएंगे, टू फोर डबल जीरो, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका four six plus six, that means fifty two. अब यहाँ पर कोई ऐसा नंबर लाना पड़ेगा फाइव टू कि यहाँ पर आप लेकर आओ, अगर मैं यहाँ पे फाइव लेकर आती हूँ तो फाइव से मल्टीप्लाई करा, फाइव फाइव से twenty five, carry two, twelve, carry one, two six, तो यानी ये तो ज़्यादा हो रहा है, यानी फाइव टू फोर को देखते हैं आप, फोर फोर जो सिक्सटीन, कैरी वन नाइन, फाइव फोर जो ट्वेंटी, यानी यहाँ पर तो फाइव टू फोर, यहाँ पर भी फोर लिखा और क्या लिखा आपने यहाँ पे टू जीरो नाइन सिक्स, यहाँ से कैरी बोरो करो, ये हो गया आपका फोर और ये हुआ आपका जीरो और यहाँ पर कितना बचेगा जल्दी बताओ, बिल्कुल सही थ्री बचेगा और आपके अब ये डबल जीरो और आ जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर इसमें फोर ऐड हुआ तो ये हो जाएगा आपका फाइव टू एट। अब आपको यहाँ पर एक नंबर लाना है तो फिर से नंबर देखते हैं, तो फाइव टू एट फाइव करती हूँ मैं अगर, फाइव फाइव से twenty five, two four twelve, ten, fourteen, carry one, twenty six, five two eight six six, thirty six, carry three, forty eight, forty eight plus three, fifty one, carry five, six two twelve, seventeen, carry one, ये तो ज़्यादा हो गया, यानी हमें फाइव पर ही रुकना पड़ेगा। फाइव ये हो जाएगा टू सिक्स फोर टू फाइव, आप इसको सब्ट्रैक्ट करके आप रिमाइंडर लिखोगे तो ये हो गया फाइव, नाइन में से टू गया सेवन, नाइन और थ्री, थ्री नाइन सेवन फाइव आपका रिमाइंडर बचा। ठीक है, अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि आपका जो स्क्वायर रूट है इसका वो कितना आया है टू पॉइंट सिक्स फोर फाइव। ठीक है, अब आपको निकालना कहाँ तक है, correct to two decimal places, यानी अब इसको आप राउंड ऑफ करोगे तो राउंड ऑफ करोगे क्योंकि डेसिमल के बाद अगर यहाँ पे देख रहे हो फाइव है तो यानी ये हो गया टू पॉइंट सिक्स फाइव। ठीक है, इसमें आपने प्लस वन कर दिया, two point six five is the number. अब आप क्या करोगे, इसकी वैल्यू निकालोगे जो आपको दिया है, तो चलिए वो करते हैं अब। सो बच्चों ये क्या आया आपका अंडर रूट सेवन का स्क्वायर रूट आया है। ठीक है, अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो आप देख क्या रहे हो कि under root four plus under root seven numerator में, डिनोमिनेटर में है four minus under root seven. इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या देखोगे, पहले आप डिनोमिनेटर देखोगे जिसमें आपको दिख रहा है कि four minus under root seven है। अब जस्ट इसके अपोजिट से आप मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करोगे, इसका आप करोगे तो मल्टीप्लाई इसके अपोजिट साइन से, तो four plus under root seven upon four plus under root seven, ये क्या बन जाएगा आपका, ये बन गया आपका फोर प्लस अंडर रूट सेवन का स्क्वायर और नीचे आ जाएगा ए माइनस बी और a plus b which is your a square minus b square. A square minus b square is a minus b और ए प्लस बी।
ए क्या है? फोर, तो फोर का square minus under root seven का स्क्वायर। इसको और सॉल्व करोगे तो ये हो गया under root four plus under root seven का square upon sixteen minus seven, यहाँ पर four plus under root seven का स्क्वायर अपॉन नाइन। अब गलती क्या होगी, यहाँ पर लोग ना ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा देंगे, उसको करोगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा, आंसर उससे भी आएगा बट लेंदी प्रोसेस हो जाएगी। तो क्या करो, दिमाग में सोचो क्या दिख रहा है, अगर मैं इस स्क्वायर रूट को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अलग अलग कर दूं तो क्या हो जाएगा, under root four plus under root seven का स्क्वायर अपॉन अंडर रूट नाइन, है ना। और आपको क्या पता है स्क्वायर रूट अगर आप किसी स्क्वायर का लेते हो तो वो तो उसका हाफ हो क्या जाता है इंडेक्स वैल्यू का, यानी ये क्या, ये इसकी इंडेक्स वैल्यू, इसकी हाफ क्या हो जाएगी, four plus under root seven बचा, और अंडर रूट नाइन आपको अच्छे से पता है कि दैट इज योर थ्री हुआ ना, तो सिंप्लीफाई हो गया ये तो यार, है ना। और वहीं पर अगर इसको हम स्क्वायर ए प्लस बी का करते हैं तो हमें बहुत सारा कैलकुलेशन करना पड़ता है जहां पर मिस्टेक होने के हाई चांसेस होते हैं। तो four plus under root seven की वैल्यू क्या है, टू पॉइंट सिक्स फाइव हमने रखा और डिवाइडेड बाय थ्री, इसमें ऐड करो तो ये हो गया six point six five upon three, ये हो जाएगा two point two one three twenty two point two one six, two point two one six आपने निकाला है कहाँ तक, अप टू थ्री डेसिमल प्लेसेस। आपको करेक्ट कहाँ तक करना है, टू डेसिमल प्लेसेस से, इससे आप इसको राउंड ऑफ कर लोगे। वन के बगल में जो डिजिट लिखी है that is greater than five, तो यहाँ पर plus one, that is your two point two two. तो इसका आंसर हो गया। अब हमें क्या मिल गया, सॉल्व हो गया। साथ ही में यहाँ पे लिखा है कि correct to three significant digits तक, तो आप इसका आंसर जो है टू पॉइंट वन सिक्स, फिर से आपका टू बचेगा, फिर एक और सिक्स, तो टू पॉइंट वन सिक्स सिक्स लिखेंगे एंड ये हो जाएगा टू पॉइंट टू टू सेवन। इसको आप इतना छोड़ देंगे और this is your final answer. Now move forward. तो चलिए बात करते हैं question number nine from the same exercise. Find the square root of first part में है one seven six four upon two eight zero nine. तो इसका कैसे कैलकुलेट करेंगे, हमारे पास न्यूमरेटर भी है, डिनोमिनेटर भी है और इनका पूरे का स्क्वायर रूट निकालना है। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जैसे आप इसमें पूरे का स्क्वायर रूट लगाते हो one seven six four upon two eight zero nine, तो आप इसको अगर चाहो तो आप इनका सेपरेटली भी निकाल सकते हो। इसका मतलब क्या हो गया कि आपको स्क्वायर रूट निकालना है वन सेवन सिक्स फोर का और स्क्वायर रूट निकालना है टू एट जीरो नाइन का। इंडिविजुअली निकाल लो और उसका आंसर फिर रख देते हैं। तो इंडिविजुअली निकालेंगे तो पहले हम निकालेंगे वन सेवन सिक्स फोर का। Now make the group in pairs from right to left.
Pairs बना दिए। Now think about that number who's, who is going to be multiplied by itself so that the result is either 17 or less than 17. That is your number 4. 4 4 जा 16. Minus करोगे 1. Now write this pair 164. Here 4 plus 4 is 8. Now इधर अगर कोई नंबर हम सोचे तो 8 2 2 4 1 6 4, यार बिल्कुल यहाँ तो 2 आ गया, तो इसका एक परफेक्ट स्क्वायर हमको मिल गया। This is your perfect square because remainder 0 हो गया, तो इसका कितना आ गया न्यूमरेटर का 42। अब हमें किसका निकालना है, डिनोमिनेटर का, तो डिनोमिनेटर को सॉल्व करते हैं। 2809, same process, make group in pairs from right to left. Now think about that number who's, who is going to be multiplied by itself so that the result is 28 और लेस देन 28। 4 4 जा 16, 5 5 जा 25 and 6 is 36, तो 5 so is suitable. 25 minus 309, ये पेयर हमने यहाँ रख दिया, यहाँ पर हो गया 5 और 5 10। Now the number is 103, 3 से मल्टीप्लाई 309, ओके, तो 3 3 309, रिमाइंडर बिकम 0, so the square root of 2809 is 53। तो राइट द स्क्वायर रूट से न्यूमरेटर में आ गया 42, इसका स्क्वायर रूट लिखा, इसका इधर 53। So this is your answer. Clear? Okay, अब हम क्या करेंगे, अब हम सॉल्व करेंगे सेकंड पार्ट को। तो सेकंड पार्ट में क्या बोला है, स्क्वायर रूट ऑफ 108 मल्टीप्लाई 2028। तो दो तरीके हैं कि क्या करेंगे, कुछ लोग ना इंडिविजुअली स्क्वायर रूट निकाल के भी कर सकते हैं, या तो फिर हम डायरेक्टली 1028 को मल्टीप्लाई अगर हम कर देते हैं 2028 से, तो भी एक पूरे प्रॉपर नंबर का भी हम स्क्वायर रूट निकाल पाएंगे। तो एट एट जा sixty four, carry six, six carry, eight to जा sixteen, sixteen plus six is twenty two and eight to जा sixteen, zero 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 zero, eight two zero two, four two six, eight और टू टेन, कैरी वन नाइन वन। तो ये आपका नंबर आ गया है सेकंड का स्क्वायर रूट ऑफ 219024। ठीक है, अब इसका निकालते हैं with the help of the Long Division Method. तो पहले इसको हम इस तरीके से रख दिया, तो 219024। Now make group in pairs from right to left. तो ये एक पेयर हो गया, ये एक पेयर हो गया, ये एक पेयर हो गया। Now think about that number which is going to be multiply by itself so that the number is 21 और लेस देन 21। 4 4 जा 16, 5 5 जा 25, द नंबर इज 4, 16, 5, हम्म, और ये पेयर यहाँ पर आ गया 9 0, यहाँ पर हो गया आपके पास 8। Now think about again तो ये हो जाएगा eight four four sixteen carry one three three six, five five से twenty five, two four twenty five, eight six, six six जो थर्टी सिक्स, थ्री एट सिक्स जो forty eight plus three that is forty, forty eight plus three is fifty one. So fifty one और eight seven seven forty nine carry four, fifty six plus four, तो ये तो जाता हो गया। अपन को कहाँ जाना पड़ेगा, सिक्स के, तो six six five one six four and this will comes out. यहाँ से आपने कैरी बोरो की है सेवन सेवन फोर टू फोर और इधर कितना हो जाएगा सिक्स और six twelve carry one nine. Now think again that number. तो अब हम फिर से सोचेंगे तो नाइन टू एट अगर मैं करती हूँ तो एट एट जा सिक्सटी फोर कैरी सिक्स, एट टू जा सिक्सटीन यानी ट्वेंटी टू, टू सेवेंटी टू और रे मुझे तो नंबर मिल गया, तो यानी इसका स्क्वायर रूट आ गया मेरा four six eight is the answer. Clear? अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे ट्वेल्थ क्वेश्चन की। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस भी स्किप हुए हैं, that means उस तरीके के क्वेश्चंस हम कर चुके हैं, ठीक है। तो ट्वेल्थ पार्ट में क्या है कि find the least number which must be added to twelve zero five so that the resulting number is a perfect square. ये भी एक सेंटेंस फॉर्म का क्वेश्चन है, इस तरीके का क्वेश्चन हम कर चुके हैं। तो कहने को तो ये है कि ये वाला भी ऐसा क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं, लेकिन सेंटेंस वाले क्वेश्चन में लोगों को प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर इसको करा देती हूँ। तो सबसे पहले तो हमें इसका क्या निकालना पड़ेगा, एक स्क्वायर रूट। तो निकालते हैं one two zero five, make pairs from right to left बना दिए। नंबर सोचो, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, यानी थ्री नाइन थ्री, इधर लिख दोगे जीरो फाइव, इधर हो गया six. Now think about that number. अगर मैं यहाँ पर सिक्सटी फाइव से करती हूँ तो six five twenty five carry two आ जाएगा, यानी थर्टी टू नहीं हो पाएगा। सिक्सटी फोर फोर करती हूँ, सिक्सटीन कैरी वन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, टू फिफ्टी सिक्स, तो टू फिफ्टी सिक्स यहाँ पर हो गया, इससे कैरी बोरो करेगा ये फिफ्टीन, फिफ्टीन में से सिक्स नाइन, और यहाँ पे नाइन में से फोर गया, सो नाइन में से फाइव गया, फोर बचेगा, ठीक है, ओके, रिमाइंडर बच रहा है। यहाँ पर हम क्लियरली बोल पाएंगे कि जो थर्टी फोर का स्क्वायर है that is less than one two zero five and the next number after thirty four is thirty five का स्क्वायर। Now think about thirty five square, तो थर्टी फाइव स्क्वायर हम निकाल लेते हैं, थर्टी फाइव का थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करें, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव कैरी टू फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन और ten, five, twelve, one two two five. So one two two five is the thirty five का स्क्वायर। तो here you can see this one two two five is a perfect square of thirty five, है ना। अब इस वन टू जीरो फाइव में ऐसा क्या ऐड करें जिससे वो क्या बन जाए, वन टू टू फाइव बन जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, वन टू टू फाइव में से वन टू जीरो फाइव को माइनस करोगे, ज़-, जीरो ट्वेंटी, ट्वेंटी अगर आप ऐड करते हो the least number that is going to be added to this number so that the result is perfect square is twenty. अगर आप इसमें ट्वेंटी ऐड करोगे बन जाएगा वो one two two five which is a perfect square of thirty five. तो लीस्ट नंबर क्या हो गया, ट्वेंटी। तो यहाँ पर हमने ये पूरी एक्सरसाइज को सॉल्व करा है। हमने ट्राई किया है कि मैक्सिमम क्वेश्चंस हम कर पाए। कुछ पार्ट्स हमने छोड़े हैं, कुछ एक दो क्वेश्चंस छोड़े हैं, दैट मीन्स उनको आपको खुद करना है, ठीक है। कोई भी डाउट होगा तो आप पूछ लोगे LearnoHub.com के आस्क क्वेश्चन सेक्शन मॉड्यूल में। क्लियर? तो बच्चों आई होप आपका सेशन जो रहा वो आपके लिए यूजफुल रहा होगा और आपने इंजॉय किया होगा सेशन और इस मेथड को अच्छे से समझ लिया होगा। और प्रैक्टिस तो आपको करनी ही है और आप अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे बिकॉज Maths को क्या चाहिए, सिर्फ प्रैक्टिस चाहिए। और जैसा कि आप जानते हो लर्नो हब फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है Maths science S T absolutely for free at LearnoHub.com। So thank you everyone.